लोग कथा पंची बोला चार पहर, कथावाचक निदी सहगल पुराने समय की बात है, एक राजा था, वो बड़ा समझदार था, और हर नई बात को जानने को इच्छुक रहता था उसके महल के आंगन में एक बकॉली का पेड था, रात को रोज नियम से एक पक्षी उस पेड पर आकर बैठता, और रात के चारों पहरों के लिए अलग अलग चार तरह की बाते कहता पहले पहर में कहता, किस मुख दूद पिलाऊं? किस मुख दूद पिलाऊं? दूसरे पहर लगते बोलता, ऐसा कहूँ न दीख, ऐसा कहूँ न दीख जब तीसरा पहर आता, तो कहने लगता, अब हम कर्बू का, अब हम कर्बू का जब चौथा पहर शुरू होता, तो वह कहता, सब बम्मन मर जाएं, सब बम्मन मर जाएं राजा रोज रात को जाक कर, पक्षी के मुख से चारो पहर की चार अलग-अलग बाते सुनता, सोचता, पक्षी क्या कहता? पर उसकी समझ में कुछ ना आता, राजा की चिंता बढ़ती गई, जब वे उसका अर्थ निकालने में असफल रहा, तो हार कर उसने अपने पुरोहित को बुलाया, उसे सभाल सुनाया, और उससे पक्षी के प्रश्नों का उत्तर पूछा, पुरोहित भी एक साथ उत्तर न पूछी गई चारों बाते बराबर चक्कर काटती रही, वह बहुतेरा सोचता पर उसे कोई जवाब ना सोचता, अपने पती को हैरान देखकर, ब्रामणी ने पूछा, तुम इतने परिशान क्यों दिखते हो, मुझे बताओ, क्या बात है, ब्रामणी ने कहा, क्या बताओ, एक बड़ी ही कठिन समस्या मेरे सामने आखडी हुई है, राजा के महल का जो आंगन है, वहां रोज रात को एक पक्षी आता है, और चारों पहर के नित नियम से चार अलग-अलग बाते कहता है, राजा पक्षी के उन बातों का मतलब नहीं समझा, तो उसने मुझ से उनका म मतलब पूछा, पर पक्षी की पहलिया मेरी समझ में भी नहीं आती, राजा को जाकर क्या जवाब दू, बस इसी उधेड़ बुन में हूँ, ब्रामनी बोली, पक्षी कहता क्या है, जरा मुझे भी सुनाओ, प्रामनी ने चारों पहरों वाली चारों बाते कह सुनाई, सुन जिब दे सकती हूँ, चिंदा मत करो, जाओ राजा से जाकर कह दो कि पक्षी की बातों का मतलब मैं बताऊंगे, ब्रामन राजा के महल में गया और बोला, महराज, आप जो पक्षी के प्रश्णों का उत्तर जानना चाहते हैं, उनको मेरी स्तरी बता सकती है, पुरोहित की बात सुनकर, राजा ने उसकी इस्तरी को बुलाने के लिए पाल की भेजी, रामनी आ गई, राजा रानी ने उसे आदर से बिठाया, रात हुई तो पहले पहर पक्षी बोला, किस मुख दूद पिलाऊं, किस मुख दूद पिलाऊं, राजा ने कहा, पंतानी, सुन रही हो, पक्षी क्या बोलता है, वो बोली, हाँ महाराज, सुन रही हूँ, वो अधिकट बात कहता है, राजा ने पूछा, अधिकट बात कैसी, पंतानी ने उत्तर दिया, राजन, सुनो, पूरी बात इस प्रकार है, लंका में रावण भयो, बीस भुजा दश शीश, माता ओकी जा कहे, किस मुख दूद पिलाऊं, किस मुख दूद पिलाऊं, लंका में रावण ने जन्म लिया है, उसकी बीस भुजाएं हैं, और दस शीश हैं, उसकी माता कहती है, कि उसे, उसके कौन से मुख से दूद पि बहुत ठीक, बहुत ठीक, तुमने सही अर्थ लगा लिया। दूसरा पहर हुआ, तो पक्षी कहने लगा, ऐसो कहूं न दीक, ऐसो कहूं न दीक। राजा बोला, पंटानी, इसका अर्थ क्या है। ऐसो कहूं न दीक, ऐसो कहूं न दीक। चारों दिशा, सारी पृत्वी, नव खंड, सभी छान डालो, पर बिना चिंता का आदमी नहीं मिलेगा। मनुष्य को कोई न कोई चिंता हर समय लगी ही रहती है। कहिए महराज, सच है या नहीं। महराज बोला, तुम ठीक हैती हो। तीसरा पहर लगा, तो पक्षी ने रोज की तरह ही आप बात को दोहराया। अब हम कर्भू का, अब हम कर्भू का। ब्रह्मानी राजा से बोली। महराज, इसका मर्म भी मैं आपको बतला देती हूं। सुनिए। पांच वर्ष की कन्या, साथे दही ब्या, बैठी करम बिसूर्ती, अब हम कर्भू का, अब हम कर्भू का। पांच वर्ष की कन्या को साथ वर्ष के बूडे से गले बान दो, तो बिचारी अपना करम पीट कर यहीं कहेगी, अब हम कर्भू का, अब हम कर्भू का। सही है न महराज राजा बोला पंटानी तुम्हारे ये बात भी सही लगी चौधा पहर हुआ तो पक्षी ने चोँच खोली सब बंबन मर जाएं सब बंबन मर जाएं तभी राजा ने ब्रामनी से कहा सुनो पंटानी पक्षी जो कुछ कह रहा है क्या वो उचित है ब्रामनी मुस्काई और कहने लगी महराज मैंने पहले ही कहा है कि पक्षी अदकर बात कहता है वो तो ऐसे सब ब्रामनों को मरने की बात कहता है विश्वा संगज जो करे सुरा मास जो खाएं बिना सप्रे भोजन करे वे सब बंबन मर जाएं वे सब बम्मन मर जाएं जो ब्रामन वैश्या की संगत करते हैं सुरा और मास का सेवन करते हैं और बिना इस नान के भोजन करते हैं ऐसे सब ब्रामनों को मर जाना ही उचित है जब बोलिये पक्षी का कहना ठीक है या नहीं राजा ने कहा तुम्हारी चारो बाते बावन तोला पाव रत्ती ठीक लगी तुम्हारी बुद्धी धन्य है राजा रानी ने उसको बढ़िया कपड़े और गहने देकर मान सम्मान से विदा किया अब पुरोहित का आदर भी राजदर्बार में पहले से अधिक बढ़ गया लोग कथा पंची बोला चार पहर कथा वाचक निदी सहगल